तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राहुल कुमार। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Lucent बुक को कैसे पढ़ना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट रहा है Lucent बुक कैसे पढ़े, क्योंकि जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जाते हैं उनका कहना है कि जैसे जैसे नेक्स्ट चैप्टर पढ़ते जाते हैं पीछे वाला सब भूलते जाते हैं, तो उसको क्या करे जो कि आपको सब कुछ ध्यान में रहे। वैसे तो देखो ध्यान में तभी रहेगा जब आप बार बार प्रैक्टिस करते रहोगे। एक बार कोई भी चीज़ पढ़ के आगे बढ़ते गए तो ध्यान में नॉर्मली किसी को नहीं रहता, आप क्या किसी को भी नहीं रहता, ठीक है। तो वो तो आप बताने ही वाले वीडियो में कि आपको कैसे पढ़ना चाहिए। साथ में जो भी बताएंगे वो एनफ नहीं है किसी भी चीज़ के लिए कि आप इसको सोचोगे कि एकदम हंड्रेड परसेंट इतना ही पढ़ लिए तो मेरा हो जाएगा, नहीं, आपको और भी तरीके से खुद भी बहुत कोशिश करना पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ एक बुक से क्वेश्चन आएगा नहीं, बहुत सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको देखना पड़ेगा, रेलवे का, एसएससी का, ठीक है, और बिहार में जो एग्जाम हुआ है अभी अभी कंडक्ट हुआ है वो सब का। तो इस तरह से एक दो बुक को आपको साथ में लेके चलना होगा और बार बार उसी को पढ़ना होगा, तब आपको जाके ध्यान रहेगा। किसी भी सेक्शन हो, किसी भी बुक हो, किसी भी चैप्टर हो, कोई भी चीज़ हो, एक बार में शायद ही कोई चीज़, जैसे आप कोई एक बुक पूरा पढ़ोगे तो एक बार में तीस से चालीस परसेंट ही ध्यान रहता है। जब तक आप बार बार प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट तक नहीं पहुंच पाओगे। तो इसलिए हर चीज़ के लिए प्रैक्टिस बार बार जरूरी है। अगर आपको एक बार उस बुक को आप पढ़ भी लिए हो तो बार बार जरूर पढ़ना। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। आपको दिखाते हैं कि Lucent को कैसे सही तरीके से पढ़ना चाहिए और एक बार आप इसको करके देखो, मेरा विश्वास है कि आपका बेसिक कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएगा। और बाकी बात जो एग्जाम में आ, कुछ अलग पूछेगा तो वो तो जो कुछ अलग अगर पूछता है तो वो सब नहीं बना पाएगा, ठीक है। लेकिन जो पूछेगा ट्रेडिशनल जो चलता रहा है तो वो अगर आप बना लेते हो तो बहुत बेटर है। और देखो एक सब्जेक्ट में अच्छे रहने से कुछ नहीं होगा कि आप मैथ बहुत अच्छा बना लेते हो, रीजनिंग बना लेते हो, जीके नहीं जानते हो, या फिर जीके बहुत अच्छा जानते हो, मैथ नहीं जानते हो, रीजनिंग नहीं जानते हो, तो आपका सिलेक्शन कभी नहीं होगा। सिलेक्शन के लिए हर सेक्शन जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको दिखाते हैं कि किस तरह से हमको Lucent का बुक पढ़ना चाहिए ताकि भूल मतलब बहुत कम भूले, रिवीजन करने के बाद फिर याद आ जाए, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको हम बुक दिखाना दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये देखो, ये Lucent का बुक है, कल ही खरीदे सिर्फ आप ये वीडियो बनाने के लिए एक ही है Lucent, ठीक है, ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्टिव बुक है। अब आपको दिखाते हैं कि कैसे पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले देखो, मेरे को हमेशा ऐसा लगता है कि पॉलिटी सबसे नॉर्मल सा सेक्शन है जिसको कि जल्दी कवर अप किया जा सकता है, इसलिए हम पॉलिटी को लेके चलेंगे। तो अभी देखो, जैसे कि आप भारतीय संविधान का स्टार्टिंग फेज स्टार्ट करते हो कि कहाँ से ये स्टार्ट हुआ, कैसे कैसे क्या हुआ, तो सबसे पहले देखो भारत का संवैधानिक इतिहास है, ठीक है। तो जैसे भारत का जो इतिहास है सेम देखो इसका ऑब्जेक्टिव भी है, ऑब्जेक्टिव वाला बुक भी देखोगे तो इसमें सेम ऑब्जेक्टिव का भी क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप ये अब थ्योरी ये पढ़ते हो, ठीक है, लेकिन आपको पता नहीं है कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछेगा, क्या पूछेगा, नहीं पूछेगा, सिर्फ आप थ्योरी पढ़ते जा रहे हो, लेकिन ऑब्जेक्टिव अगर साथ में ऑब्जेक्टिव का भी बुक लेके चलोगे, साथ में ऑब्जेक्टिव का भी बुक लेके चलोगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ जो जो हम पढ़े हैं उससे क्या क्वेश्चन एराइज हो सकता है, क्या क्वेश्चन निकलता है, ठीक है। देखो सबसे पहले अब नॉर्मली हम ऊपर ऊपर ही देखते हैं। देखो जैसे यहाँ देखो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी की प्लासी की लड़ाई और सत्रह सौ चौंसठ की बक्सर के युद्ध। तो अभी सबसे पहले यहाँ आपको सबसे पहले जानना चाहिए कि ये प्लासी का युद्ध किसके किसके बीच लड़ा, ये भी डेट आपको याद रखना चाहिए कि सत्रह सौ चौंसठ का बक्सर का युद्ध कहाँ लड़ा, किसके किसके बीच लड़ा, ठीक है। तो इस तरह से अब जैसे ही जैसे हम यहाँ पढ़े सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है। तो अब जैसे हम देखो इसमें जाएंगे तो एक क्वेश्चन यहाँ दिखेगा अपने को कि रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था सत्रह सौ तिहत्तर, ठीक है। तो ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है यूपीएससी का, यूपीपीसीएस का। तो इसी तरह से जो भी क्वेश्चन है ना हम लोग पढ़ते जाएंगे तो अब हम लोगों को समझ में आएगा, नहीं तो फिर अगर हम अभी सिर्फ इसको पढ़ते और वहाँ पे एक बार पढ़ते और भूल जाते, लेकिन जब हम ये ऑब्जेक्टिव का बुक साथ में लेके चलेंगे तो हमको बहुत ही साथ में एकदम जैसे पढ़ने के लिए बैठेंगे तो साथ में ऑब्जेक्टिव का बुक रहना चाहिए। अभी आपको एक चीज़ और दिखा देते हैं कि कुछ भी जैसे पिट्स, देखो एक क्वेश्चन है कि यहाँ पे देखो पिट्स इंडिया एक्ट किस वर्ष पारित किया गया। अब देखो यहाँ पे कहीं पे तो होगा, देखो यहाँ पे है सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। तो हम लोग अगर सिर्फ ऑब्जेक्टिव का बुक और ये ले, साथ लेके चलेंगे तो अपने पास फायदा होता जाएगा। अभी देखो पहला अपने को है भारत का संविधान का विकास, वही ऑब्जेक्टिव में भी है भारत का संवैधानिक इतिहास में। दूसरा है संविधान सभा, देखो दूसरा जब ये चैप्टर पढ़ ये जब पूरा हो जाएगा अपना तो भारतीय संविधान सभा यहाँ पे है, ठीक है। तो इसको जब फिर ये पूरा पढ़ेंगे, धीरे धीरे पढ़ते जाएंगे और इधर इधर भी देखते जाएंगे कि, कि जो हम पढ़ रहे हैं क्या इसमें मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, तो साथ में अगर लेके चलोगे तो बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। क्वेश्चन और मेरे हिसाब से मेरा क्या कहना है कि एक दो बुक, एक बुक कम से कम और रखना, ठीक है। इसके अलावा पूछा हुआ चैप्टर वाइज अगर कोई मिलता है तो इससे क्या होगा कि फिर मतलब आपको फ़ायदा हो जाएगा। और मोस्टली वो रेलवे का ही रखना, ठीक है, या घटना चक्र हो जाए या कुछ हो जाए तो आप जो देखो जैसे अभी कुछ दूर पढ़ोगे, अब ऐसा नहीं है कि जो ऑब्जेक्टिव में है वो सारा क्वेश्चन रहेगा ही, मतलब जो इसमें पूछा है जो हम ये पढ़ेंगे ये सारा ही रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। थोड़ा बहुत क्वेश्चन आप खुद से भी बना सकते हो, ठीक है, या लेकिन जैसे आप अभी इसको पढ़ोगे और फिर ऑब्जेक्टिव देखोगे तो आपको खुद समझ में आएगा कि क्वेश्चन कैसे कहाँ से बनता है, कैसे क्या होता है। अगर आप सिर्फ यही पढ़ते जाओगे तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। और छोटा-छोटा बात को एकदम ध्यान रखना ताकि देखो कहीं भी इससे भी कवर अप हो जाएगा कोई भी चीज़। जैसे अभी अभी हम लोग यहाँ देखें कि प्लासी की लड़ाई तो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ है, तो प्लासी की लड़ाई यहीं पे लिख देंगे, प्लासी की लड़ाई इसके इसके बीच लड़ा गया, यहीं पे लिख देंगे बक्सर का युद्ध, यहीं पे लिख देंगे कि बक्सर का युद्ध इसके इसके बीच लड़ा गया, या जगह यहाँ नहीं है तो कहीं पे यहीं पास में ही लिखना है। पेन से कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा बुक को गंदा कर सके, कुछ भी इंपॉर्टेंट एक वर्ड हमको नहीं समझ में आता है तो वो कोशिश करना वहीं पास में उसका मीनिंग या जो भी है सब कुछ लिखने का, ठीक है। जैसे अभी आप देखो, जैसे यहाँ अठारह सौ तैंतीस का चार्टर, चार्टर होता क्या है हम लोग ये ध्यान नहीं करते, बस ये ध्यान करते कि अठारह सौ तैंतीस में चार्टर अधिनियम हुआ था। लेकिन अगर हम ये ध्यान करने लगेंगे कि चार्टर अधिनियम क्या है वो आप नेट पे सर्च कर लेंगे, ठीक है। एक बार जब नेट पे सर्च कर लेंगे तो देखो अब अगर कहीं पे भी एग्जामिनेशन में एक वर्ड कुछ आ गया कि चार्टर करके कहीं लिखा हुआ, लेकिन आपको पता नहीं है कि उसका डेट या उसके बारे में क्या होता है, लेकिन ऑप्शन में ऐसा कुछ दिया हुआ है कि आपको चार्टर का ही मीनिंग पता है तो आपको समझ में आ जाएगा कि, कि आ, क्या आंसर होना चाहिए। तो एक एक वर्ड, और देखो मेरा ये कहना है कि एक बार आप इस तरह से पढ़ लोगे ना, बार बार पढ़ो, स्टार्टिंग फेज में आपको प्रॉब्लम होगा इसको याद करना, उसको देखना, आपको लगेगा कि यार टाइम वेस्ट हो रहा है, क्यों हम टाइम वेस्ट कर रहे हैं, इतना देर में तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत याद हो जाता, ठीक है। तो चलो बुक और ऑब्जेक्टिव का तो आप देख ही लिए, आप सामने हो के थोड़ा चेहरा से आपको बताते हैं कि क्या क्या इसको इस तरह से पढ़ने से हम हमें दिमाग में बहुत उल्टा पुल्टा बात आएगा, वो बताते हैं, ठीक है। आप समझ गए ना हम जो बोला, अगर नहीं समझोगे तो कमेंट करना कि कैसे कैसे क्या करना है, ठीक है, फिर बताएंगे। अब बताते हैं, अगर आप इस तरह से आप पढ़ोगे Lucent तो आपको लगेगा कि अरे यार बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है, इतने टाइम में तो हम वन लाइनर बहुत सारा पढ़ लेते हैं, ऐसा ही लगता है, और मेरे को भी उस टाइम लगता था। लेकिन फिर क्या होगा कि आप जब एग्जामिनेशन में जाओगे या फिर बहुत जगह आप फ्लॉप कर जाओगे, आपको लगेगा कि अरे यार इसका आंसर ये होना चाहिए था, वो ये हो गया, या ये क्वेश्चन पढ़े थे लेकिन दिमाग में अभी नहीं आ रहा, ऐसा चलता रहेगा हमेशा। और ये एक दो बार नहीं, आप हमेशा फ्लॉप होते रहोगे। एक कॉन्सेप्ट आप जब तक तैयार नहीं करोगे, कोई किसी भी चीज़ का, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, एक बार आपको अच्छा से पढ़ना होगा। एक बार सिर्फ आप अच्छे से पढ़ लोगे, स्टार्टिंग फेज में बहुत दिक्कत होता है, आपको टाइम ज़्यादा लगेगा, फिर मुश्किल होता है। मेरे साथ भी हुआ था, और जितना भी दोस्त है जिसका भी सिलेक्शन हो चुका है वो भी यही बता रहा था कि बहुत मुश्किल होता है, इसको पाँच बार भी पढ़ लोगे तो, तो भी मुश्किल वैसा ही रहेगा। लेकिन फिर क्या होगा, आपको लगेगा कि कुछ नहीं पता है, लेकिन एग्जामिनेशन में जब जाओगे तो आप बहुत अच्छा करके आओगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा और आपको बहुत मजा आएगा। इसलिए जब भी पढ़ना तो एक बेसिक तरीके से पढ़ना, ताकि आपका बेसिक तैयार हो जाए। इसलिए कभी भी आप किसी के मुंह से सुनते होगे तो बेसिक का बात जरूर बोलता होगा। उसी तरह मैथ्स है, उसी तरह रीजनिंग है, उसी तरह साइंस है। बेसिक एक बार तैयार हो जाने के बाद क्या होता है, कुछ कुछ क्वेश्चन अटपटा भी पूछ देगा तो आप किसी ना किसी तरह से घुमा के फिरा के ऑप्शन से छांट के जरूर बना लोगे, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना, Lucent जैसे ही पढ़ना स्टार्ट करें उसके साथ Lucent का ऑब्जेक्टिव रहता है वो जरूर रखें, और एक दो बुक और रखो, ठीक है। तो सबको करते जाओ करते जाओ, और दिमाग में ये कभी मत रखना कि मैसअप हो जाएगा, ठीक है, वो सब हो जाएगा। आप बस मॉक टेस्ट जैसे लगाओगे सब कंफ्यूजन दूर होते जाएगा, और बाकी बात आप खुद समझदार हो, और कोई दिक्कत होता है तो बताना। बस इतना इतना ही था वीडियो में, और कुछ होगा तो वैसा कमेंट करना, और बाकी बात तैयारी अच्छे से करते रहो। एग्जामिनेशन के बारे में मत सोचो कि कब होगा, ठीक है, जब होने का है हो ही जाएगा। आपका तैयारी बस अच्छा होना चाहिए, और डीमोटिवेट कभी मत होना। मार्क्स हमेशा अप एंड डाउन होते रहता है। कभी कभी हम हम लोगों को तो एक सेट में 102 आ जाता था, किसी सेट में 75 आता था, तो यही लगता था कि अरे यार हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, लेकिन ऐसा होते होते हो गया। रेगुलर रहोगे तो हो जाएगा, ठीक है। चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कुछ और आपको जानकारी चाहिए मैथ्स के रिगार्डिंग या और कुछ भी, तो वह आप कमेंट करो, हम बताएंगे, ठीक है। या फिर मेरा जो टेलीग्राम चैनल है बस वहाँ जुड़ के रहो, Rahul B S S C solution ऐसे करके है, वहाँ पे जुड़ो। वहाँ भी आपको अगर कुछ, या फिर डायरेक्ट टेलीग्राम पे आप मैसेज करो कि आपको किसी मैथ्स के क्वेश्चन में या कुछ वैसा पूछना है तो, ठीक है। चलो बाय।